नमस्कार दोस्तों, टेक नेट यूट्यूब चैनल में मैं वैभव आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके कंप्यूटर में आप किस तरह से वाईफाई चला सकते हो। तो बहुत सारे लोग दोस्तों, अगर आपके पास लैपटॉप रहेंगे तो वहाँ पे इनबिल्ट वाईफाई आ जाता है लैपटॉप में, लेकिन अगर आपके पास इस तरह से पीसी रहेगा, कंप्यूटर रहेगा, तो आप इसमें वाईफाई किस तरह से चला सकते हो, क्योंकि इस तरह से पीसी में सिर्फ सिर्फ आपको अर्थरनेट का पोर्ट मिलता है, उसके थ्रू केबल के थ्रू आप नेट चला सकते हो। लेकिन ये वाले कंप्यूटर में आप किस तरह से वाईफाई चला सकते हो लैपटॉप के जैसे, तो आज मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। जैसे कि आपके पास दोस्तों इस कंप्यूटर में आपको वाईफाई कनेक्ट करने के लिए इस तरह से एक वाईफाई का आपको एडाप्टर होना ज़रूरी है। ये आपको सौ दो सौ रुपये में मिल जाएगा, ये आपके पास होना ज़रूरी है। तो इसका लिंक मैंने आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप इसको परचेज़ करके आप खरीद सकते हो या आप लोकल मार्केट से भी आप खरीद सकते हो। तो इस तरह से एडाप्टर होना ज़रूरी है और आपके पास एक कंप्यूटर होना ज़रूरी है, जैसे कि मेरे पास अभी आप देख रहे हो यहाँ पे। तो सिंपली आपको क्या करना है, वाईफाई कनेक्ट करने के लिए आपको ये जो एडाप्टर है आप यहाँ पे देख रहे हो, ये आपके पीसी में कनेक्ट कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो ये मेरा पीसी है, तो सिंपली मैं इसमें कनेक्ट कर देता हूँ ये वाला जो एडाप्टर है इसको। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया ये वाला एडाप्टर। अभी आपको दोस्तों आपके पीसी में जाना है। तो यहाँ पे आपके पीसी में जाने के बाद अपने पीसी में आपका एडाप्टर कनेक्ट करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा सर्च बार में। तो आपको इसमें सर्च बार में टाइप करना है सेटिंग। सेटिंग में जाके आपको सेटिंग को ओके कर देना है। उसके अलावा आपको इंटरनेट नेटवर्क एंड इंटरनेट का जो ऑप्शन दिख रहा है इसमें आपको जाना है। इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे वाईफाई का ऑप्शन दिखेगा, तो इसमें आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चेन एडाप्टर ऑप्शंस में जाना है। तो यहाँ पे ही आपको दिखाई देगा जो कि आपने यहाँ पे वाईफाई का जो एडाप्टर कनेक्ट किया है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो मैंने ऑलरेडी एक किया था और अभी मैंने एक वाईफाई का एडाप्टर कनेक्ट किया, इसलिए मुझे यहाँ पे वाईफाई बता रहा है और वाईफाई टू बता रहा है। तो अभी मैंने जो रिसेंटली कनेक्ट किया वो वाईफाई टू है। आप अगर एक ही कनेक्ट करेंगे तो एक ही बताया दिया जाएगा और दूसरा आपका अर्थरनेट का पोर्ट एक यहाँ पे बताया दिया जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे ये वाईफाई दिखने के बाद आपको क्या करना है, इसको कैंसिल कर देना है। और यहाँ पे आप दिख रहे हो वाईफाई का ऑप्शन, तो आपको सर्च अवेलेबल नेटवर्क में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो वाईफाई कितने कनेक्ट है आपके घर में वो आपको यहाँ पे शो करेगा, या आजू बाजू में कितने वाईफाई आपको शो कर रहे हैं वो दिखाई देगा। तो सिंपली आपको जो भी वाईफाई को कनेक्ट करना है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कनेक्ट के ऊपर प्रेस कर देना है और कनेक्ट कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो दोस्तों, मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे अगर उस वाईफाई को आपने पासवर्ड दिया होगा तो पासवर्ड मांगेगा, नहीं तो आपको सिंपली डायरेक्टली कनेक्टेड आ जाएगा। जैसे कि मेरा यहाँ पे कनेक्टेड आ चुका है। उसके बाद आपको जाना है आपके क्रोम ब्राउज़र में, इसको आपको अभी कैंसिल कर देना है। उसके बाद आपको क्रोम ब्राउज़र में जाना है और आपको देखना है कि आपका नेट चल रहा है नहीं चल रहा है। जैसे कि मैं यहाँ पे गूगल ओपन कर रहा हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो गूगल ओपन हो चुका है। मैं यहाँ पे यूट्यूब ओपन कर देता हूँ तो आप देख सकते हो यूट्यूब भी यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो। तो इस तरह से दोस्तों आप सिंपली आपके कंप्यूटर में आप इस तरह से वाईफाई चला सकते हो। और इसमें कुछ चेंजेस कर देना है तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, या इसको अगर डिस्कनेक्ट करना है फिर से वाईफाई को तो आप डिस्कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वाईफाई को डिस्कनेक्ट भी आप कर सकते हो। तो इस तरह से सिंपली एक सिंपली प्रोसेस है। इस तरह से आप अपने कंप्यूटर में, नॉर्मल कंप्यूटर में भी वाईफाई चला सकते हो। उसके लिए आपको एक सिंपली एडाप्टर की सिर्फ सिर्फ ज़रूरी होने वाली है। तो उम्मीद करूँ दोस्तों इस एक छोटे से वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि आपके अपने नॉर्मल कंप्यूटर में आप किस तरह से वाईफाई चला सकते हो। तो उम्मीद करूँगा आपको वीडियो पसंद आया होगा। और भी आपको कंप्यूटर के बारे में कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट से मुझे लिख के आप ज़रूर बता सकते हैं। तो दोस्तों मैं वैभव मिलता हूँ किसी नए वीडियो आपके साथ। अपना ख्याल रखिए। Thank you so much. और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कीजिए।